हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ Unacademy. जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली ग्यारह बजे आप लोगों के लिए शानदार क्लास आती है। आज उसमें स्टार्ट हो रहा है number system और हम बहुत ही शानदार चीजें पढ़ने वाले हैं number system में। कंप्लीट number system हम कवर करेंगे। मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दें, जिससे कि वह भी हर एक चीज का लुत्फ उठा पाएं, क्योंकि कुछ ना कुछ बेहतर आपको सीखने को मिलने ही वाला है। तो सभी विद्यार्थी वीडियो को शेयर जरूर करें अपने अपने दोस्तों तक, प्यारे भाइयों और बहनों तक। चलिएगा शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। Number system आज हम पढ़ रहे हैं। Unacademy पर आपको मेरे साथ में जुड़ना है, जहां पर आपको कंप्लीट कोर्सेस मिलने वाले हैं। चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन लेकर Sahil ten as a code लगाकर आप जुड़ेंगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा बहुत सारा SSC एग्जाम में। पांच तारीख से कोर्स भी शुरू हो रहा है सभी फैकल्टीज का, तो आप वहां जुड़ सकते हैं। मेरा बैच आपको दो बजे मिलता ही है, बिगनर टू एक्सपर्ट बैच। सुबह नौ बजे टाइम एंड वर्क हमारा चल रहा है, जहां पर कल ये लास्ट होगा, मतलब नौ बजे होगा, और बढ़िया तरीके से सीखेंगे और नए साल से फिर हम पाइप एंड सिस्टम शुरू करेंगे, ठीक है। और कैच the math तीन बजे चलता है, कंटिन्यू बेसिस पे चल रहा है और चलता रहेगा। आपको बहुत मजा आने वाला है कैच the math में। हमेशा की तरह खूबसूरती के साथ में मैं बहुत कुछ आपको कराने वाला हूं। रेगुलर टाइम टेबल आपका होता है सुबह नौ बजे, ग्यारह बजे टारगेट the math में number system अभी शुरू हो गया। साढ़े बारह बजे पेपर हम करते हैं डेली, है ना, और दो बजे अपना फाउंडेशन होता है और तीन बजे अपना कैच the math होता है। ये तो है रेगुलर डेज की बात। साढ़े बारह बजे ये होगा ही पेपर नंबर पंद्रह शिफ्ट थर्ड का। चलिए अब आपको मैं बता देता हूं कि आ, आ, क्या कहते हैं, आज थर्सडे हो गया ना, कल फ्राइडे है, तो फ्राइडे को हम मेला लेते हैं भाई। फ्राइडे को हम कुछ एक्स्ट्रा करते हैं। अब पहले मेरा मन था कि मैं चार session ना लूं, लेकिन मैं फिर से चार session ले रहा हूं और अपना टाइमिंग वही रहेगा, फाइव, फाइव थर्टी, सिक्स और सिक्स थर्टी। अब फ्राइडे को ये शाम को होने वाले हैं सारे इवेंट, ये यूट्यूब पर होते हैं, आपको पता है। हर फ्राइडे को मैं आपके लिए कुछ ना कुछ शॉर्ट वीडियो में कंसेप्ट्स लेकर आता हूं। अब इनमें क्या-क्या होने वाला है वो मैं पहले आपको बता देता हूं, उसके बाद आगे की चीजें हम करेंगे। सबसे पहली चीज मैं जो इसमें ले रहा हूं फाइव थर्टी पर, मैं केवल फाइव थर्टी पर यूनिट डिजिट के क्वेश्चन कराऊंगा सारे, है ना। जितने भी टाइप यूनिट डिजिट में बनते हैं इकाई अंक में, वो मैं कराने वाला हूं फाइव थर्टी अपने फ्राइडे को, है ना, यूट्यूब पर ही। उसके बाद में फाइव बजे, पांच बजे और फाइव थर्टी मैं कराने वाला हूं जो अल्जेब्रिक आइडेंटिटीज पे क्वेश्चन आते हैं ना, अल्जेब्रिक आइडेंटिटीज जिसमें A cube plus B cube plus C cube, A plus B का होल स्क्वायर वाला, उस पे जितने भी प्रश्न बनते हैं वो हम करेंगे, है ना। मतलब दस पंद्रह टाइप जो भी बनते हैं वो सारे करने वाले हैं फाइव थर्टी पर। और छह बजे हम करने वाले हैं ट्रिग्नोमेट्री, छह बजे हम करने वाले हैं ट्रिग्नोमेट्री के टॉप टेन क्वेश्चन या ट्रिग्नोमेट्री के वो क्वेश्चन जो पेपर में आते ही आते हैं। जैसे एक टाइप फिक्स है, मैंने बहुत ज्यादा पढ़ा है, रीड किया है, तो कुछ टाइप फिक्स होते हैं कि यार ये आ जाता है, एंगल निकालने वाला हो गया या फिर डायरेक्ट वैल्यूज हो गई, तो उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे छह बजे। छोटा सेशन होगा, काफी इफेक्टिव होगा आप लोगों के लिए। और साढ़े छह बजे आपके लिए होने वाला है क्या, टाइम एंड वर्क में एमडीएच पर बेस्ड क्वेश्चन, केवल एमडीएच पर बेस्ड, ओनली एमडीएच बेस्ड। तो ये चार सेशन मैंने चुने हैं आप लोगों के लिए। इस फ्राइडे को ये चार सेशन करवाऊंगा, छोटे छोटे होंगे लेकिन है ना, ये दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के होंगे। उम्मीद करता हूं कि चीजें क्लियर हो गई होंगी और, और अच्छे से समझ में आ गए होंगे कि क्या होने वाला है। ठीक है, आइए शुरुआत करते हैं number system. आओ आ, number system की हम शुरुआत करते हैं। और number system में हम सबसे पहली चीज क्या देखना चाहते हैं, इसको कहते क्या है, संख्या पद्धति। आपके हर एग्जाम में ये आता ही आता है, मतलब इस चैप्टर को आप मैथ से अलग नहीं रख सकते क्योंकि सब कुछ यही है। गणित अगर हम पढ़ रहे हैं, गणित में हमारा कहीं रोल है, तो गणित को हम सीख रहे हैं तो इसके पीछे भी यही चैप्टर है। ठीक है, आइएगा एक एक करके सारी चीजों को हम समझने की कोशिश करते हैं इसमें। आ जाओ। तो number system, नंबर क्या है, है ना, नंबर तो कुछ भी नहीं है सर, सिर्फ एक सिंबल है। नंबर एक सिंबल है, एक चिन्ह है जिसे हम नंबर बोलते हैं बस। नंबर तो एक सिंबल है जिसका आपन को क्या बता दिया, न्यूमेरिक रिप्रेजेंटेशन बता दिया। ऐसा नहीं है कि नंबर कोई इजाद करके लेकर आया था या कहीं मिले थे खुदाई में कि यार ये नंबर है, नंबर को इस तरह से यूज करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हो सकता है कि इसका रिप्रेजेंटेशन सदियों पहले कुछ और हो, है ना, ऐसा नहीं कि कोई लिख के चला गया, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो सिंबल होता है, इस तरह से हमें चिन्ह के तौर पर हमें बता दिया गया कि ये एक कहला जाएगा, इसकी काउंटिंग दो होगी, इसकी काउंटिंग तीन होगी, इसकी काउंटिंग चार होगी। यानी कि नंबर्स का असली मतलब क्या है कि एक सिंबल है जिससे कि हम क्या करते हैं, सेवरल थिंग्स को काउंट करते हैं, बहुत सारी अलग अलग चीजों को हम काउंट करते हैं, वो हमारा नंबर्स कहलाता है। सबसे कॉमन चीज है, इसका पेपर से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन इंटरव्यू से है। इंटरव्यू में पूछा जा सकता है नंबर के बारे में बताइए, नंबर क्या है, तो आप ये नहीं कह सकते एक दो तीन चार, आपको बताना पड़ेगा कि नंबर क्या है और नंबर की आपको टेक्निकल डेफिनेशन देनी पड़ेगी। तो आप ये कहेंगे कि नंबर is a symbol जिससे हम बहुत सारी चीजें काउंट करते हैं, एक रिप्रेजेंटेशन है। ओके भाई, चलिएगा। तो नंबर इस तरह से काम आता है, आ, हम बहुत सारी चीजों को काउंट करने के काम में इसको ले लेते हैं। और काफी कुछ चीजें हैं जो कि आप अभी सीखेंगे और एक चार्ट सीखेंगे, नंबर बना कैसे और क्या होता है, इवन क्या होता है, सब कुछ। चलिए, अब आगे की बात आती है, आगे की बात यह आती है कि इन जब नंबर को बनाया गया तो सबसे पहले कैसे नंबर निकले। देखो सबसे पहले जो रियल नंबर की बात हम करते हैं, रियल नंबर को हम बोलते हैं वास्तविक संख्याएं। जिन संख्याओं पर हम बात करते हैं वह संख्याएं वास्तविक संख्याएं होती हैं, जिन पर हमारे सारे ऑपरेशंस होते हैं, सारी की सारी चीजें डिपेंडेंट हैं, वो हमारा रियल नंबर होता है। तो सर एक इमेजिनरी नंबर भी होता होगा। जी हाँ, इमेजिनरी नंबर हम कहाँ पढ़ते हैं? कॉम्प्लेक्स नंबर आपने एक चैप्टर पढ़ा होगा इलेवन ट्वेल्थ में, इमेजिनरी नंबर वहां आता है जहां आयोटा वाला केस बनता है, इसको हम बोलते हैं आयोटा। ठीक है, तो इमेजिनरी नंबर वो वाला रिप्रेजेंटेशन होता है और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो नंबर बनता है उसी को ही हम कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। और कॉम्प्लेक्स नंबर इस तरह से लिखा जाता है x plus iota y. X is the real part of this number and y is the imaginary part of this number. अगर हम कंपैरिजन कराना चाहें तो इसी तरह से हम कराते हैं, को, कोई दिक्कत? तो ये क्यों बता रहा हूं मैं, क्योंकि जब शुरुआत हुई तो नंबर इस तरह से निकल कर आए थे x plus iota y में। तो आयोटा आ, इसको कॉम्प्लेक्स नंबर बोल देते हैं, इसको जेड से भी रिप्रेजेंट हम कर देते हैं, ठीक है, जेड बार है ना। चलिए कोई इशू नहीं है आज। तो यहां तक हम बात जो करने वाले हैं, मेन जो हमारा फोकस रहने वाला है हमारे कॉम्पिटिशन एग्जाम्स के लिए, हमारा फोकस रहेगा रियल नंबर्स पर कि रियल नंबर क्या है। सर रियल नंबर के बारे में आप जानकारी बताइए पूरी की पूरी। आइए तो अब हेडिंग डाल लो, रियल नंबर का ट्री बनाते हैं पूरा, पूरी चीज एक ही ट्री से समझ में आ जाएगी। कृपया करके बहुत ही फोकस होके आपको चैप्टर ये पढ़ना है। मैं पूरा ये चैप्टर पढ़ाऊंगा, घास काटना मेरा काम ही नहीं है, ठीक है भाई। रियल नंबर को हम बोलते हैं वास्तविक संख्याएं, ठीक है, बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, एक बार मैंने लिख दिया है। अब जब मैथमेटिशियन बैठे थे तो उन्होंने कहा भाई रियल नंबर है, इसका मतलब क्या तुम ये कह दोगे एग्जाम्पल के तौर पर कि एक रियल है? मैं कहूंगा बिल्कुल। जीरो रियल है, यस। माइनस का फाइव बिल्कुल, माइनस का फाइव पॉइंट फाइव बिल्कुल, माइनस का टू बाई थ्री बिल्कुल, ओके, और अपना root seven, root five, pi, बाईस बटे सात, क्या ये सारे रियल नंबर हैं? बोलो, जो मैंने लिखा है क्या वो सारे के सारे रियल नंबर हैं?
आप कहोगे यस we can say, हम कह सकते हैं ये सारे के सारे रियल नंबर हैं। तो बोले यार फिर क्या मतलब रहा, अगर हमें रियल नंबर ही पढ़ने हैं तो फिर हम बता कैसे पाएंगे कि कौन क्या है, कैसे है, क्यों है, कुछ पता नहीं चल रहा है। तो बोले नहीं नहीं, इसको भी कैटेगराइज किया गया है, इसको भी कैटेगराइज किया गया है, है तो ये रियल नंबर, लेकिन रियल नंबर ने कहा कि यार एक साथ मैं नहीं रख सकता सबको, मैंने रियल नंबर को दो भागों में बांट दिया। मैंने तो नहीं बांटा, लेकिन रियल नंबर को आपने दो भागों में बांट दिया, ठीक है। अब रियल नंबर को हमने दो भागों में बांटा क्योंकि यहां दो तरह की नंबर्स थी। इसको मैं ईटीसी लिख देता हूं, एक्सेट्रा और भी हो सकते हैं। यहां दो तरह की नंबर थी, कुछ नंबर तो समझ में आ रही थी और कुछ नंबर नहीं आ रही थी। तो जो दो तरह के नंबर थे उनको हमने इस तरह से रिप्रेजेंट किया, एक को बोला रैशनल और दूसरे को बोला इरेशनल। लिखो, एक को बोला रैशनल और दूसरे को बोला इरेशनल। एक को बोला हमने हिंदी में बोलेंगे परिमेय और ये है अपरिमेय। तो अब आप मुझे बताइए, दोनों के अगर एग्जाम्पल को हम लिख लेते हैं तो इस वाली तरफ कौन कौन से आएंगे और यहां कौन कौन से आएंगे, ऊपर वालों में से अलग अलग छांटो, छांटना भी आपको आना चाहिए, ठीक है। आइए, तो रैशनल नंबर कहा गया कि सर जो नंबर आप पी बाई क्यू की टर्म में रिप्रेजेंट कर दो और वहां क्यू शून्य ना हो, वो सारे रैशनल नंबर होते हैं। तो आपसे ये बोला गया कि क्या रैशनल नंबर आपके नेगेटिव हो सकते हैं, पॉजिटिव हो सकते हैं, जीरो हो सकते हैं? मैंने कहा why not, क्यों नहीं हो सकते, सब हो सकते हैं। तो rational number can be positive, zero and negative. Rational number can be positive, zero, negative हो सकते हैं। अच्छा, तो यहां इसमें से क्या क्या आएगा? बोले एक आएगा, जीरो आएगा, माइनस का पांच भी रैशनल है, माइनस का पांच पॉइंट पांच भी रैशनल है, माइनस का दो बटे तीन भी रैशनल है, बाईस बटे सात भी रैशनल है, because ये पी बाई क्यू में है। तो इरेशनल क्या क्या होते हैं सर? नाम से ही पता लग रहा है, काम से भी पता लग जाएगा। इरेशनल होते हैं root seven, root five, pi, यानी कि इरेशनल की पहचान अगर आपको करनी हो तो कोई भी नॉन परफेक्ट स्क्वायर रूट, अपूर्ण वर्गमूल, हिंदी में लिखेंगे कोई भी अपूर्ण वर्गमूल, वो भी नॉन परफेक्ट में आता है, और non recurring non terminating decimal, ठीक है, अनावर्ती अशांत दशमलव, अनावर्ती अशांत दशमलव, अनावर्ती अशांत दशमलव और नॉन परफेक्ट स्क्वायर रूट, ये अगर आ गए ना तो ये समझ लो कि ये क्या हो गया, आपका अपरिमेय संख्या हो गया। इसके अलावा जितनी भी संख्याएं हमारे साथ हैं वो सारी की सारी परिमेय होंगी। Got it? अब आपका कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। अब आप बताओ मेरे को, अब आप बताओ, आप अब हर किसी संख्या को ये देखकर बता सकते हो कि ये परिमेय है या अपरिमेय है, बता सकते हो आप कोई भी संख्या देखकर। अच्छा, कई बार अक्सर कंफ्यूजन क्या होता है, पेपर में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या अपरिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं होती हैं? तो कुछ जो स्टूडेंट होते हैं उनको अपरिमेय ऐसा लगता है कि वो रियल नंबर का पार्ट ही नहीं है। तो मेरे दोस्तों, ये चार्ट ये बता रहा है, ये चार्ट ये कह रहा है कि भाई रियल नंबर के ही दोनों पार्ट हैं। रियल नंबर इतने सारे थे तो हम कंफ्यूज हो गए थे, कैटेगराइज करना पड़ा, तो रैशनल और इरेशनल बना, जहां पर हमने नॉन परफेक्ट वालों को एक तरफ डाला और अनावर्ती अशांत दशमलव, यानी कि ऐसा, ऐसा दशमलव, इसके नाम से क्या पता लग रहा है, इसके नाम से यह पता लग रहा है ना कि एक ऐसा डेसिमल है जो एक तो रिपीट भी नहीं हो रहा और खत्म भी नहीं हो रहा, जैसे सलमान खान का दर्द, ठीक है। तो अनावर्ती अशांत दशमलव का मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि ये वो डेसिमल है जो रिपीट भी नहीं हो रहा और खत्म भी नहीं हो रहा, इसका मतलब वो इरेशनल नंबर है। बाकी सारी की सारी चीजें like this one by three, two by three, ये सब कुछ आपके इधर आ जाएंगे इरेशनल में।
ठीक है, चलिए यहां तक किसी को कोई इशू तो नहीं है। आइए अब रैशनल नंबर ने कहा कि भाई इरेशनल तुम तो बहुत सीमित हो गए, इरेशनल तुम तो बहुत सीमित हो गए दोस्त। बोले हाँ भाई। चलिए तो रैशनल नंबर ने कहा कि भाई मैं तो अपना एक्सपेंशन करूंगा। बोले करो भाई। तो अब रैशनल नंबर आ गया अपनी फॉर्म में। परिमेय संख्या ने कहा कि देख भाई परिमेय संख्या हूं मैं, मैं अपना एक्सपेंशन कर रहा हूं। तो परिमेय संख्या ने अपना एक्सपेंशन शुरू कर दिया। ठीक है, परिमेय संख्या ने कहा कि भाई मैं भी दो भागों में बंटूंगा। परिमेय संख्या ने बोला कि भाई मैं भी दो भागों में बांटा जाऊंगा और वो भाग क्या होंगे, देखिए परिमेय संख्या को भी दो भागों में बांट दिया। अब आप बता सकते हैं कि लड़ाई किस बात पे हो रही थी? लड़ाई ये हो रही थी कि रामू भी इधर घुस रहा है और श्यामू भी इधर आ रहा है। सर मतलब, मतलब माइनस एक भी इधर आ रहा है, माइनस पांच भी इधर आ रहा है, दो बटे तीन भी इधर आ रहा है, माइनस का पांच बटे सात भी इधर आ रहा है, एक बटे तीन भी इधर आ रहा है, जीरो भी इधर आ रहा है, प्लस का पांच भी इधर आ रहा है। चल क्या रहा है भाई? ये सारी की सारी संख्याएं परिमेय संख्याएं हैं। चल क्या रहा है सर? बाईस बटे सात इरेशनल है ना। एक तो अपना दिमाग यहां रखें सामने, यहां लिखा दिया गया है बाईस बटे सात रैशनल है, तो बस अभी तक आप गलत पढ़ रहे थे उसका हम नहीं जानते, अब जो पढ़ रहे हो वो सही पढ़ रहे हो, दिमाग लगाओ सामने, ठीक है। हाँ, क्योंकि क्या हो रहा है, कुछ भी सोचोगे तो फिर मतलब नहीं रहेगा। तो अब मेरे को बताओ कि कलेश किस बात पे हो गया था कि भाई ये तो सब है, तो इसने कहा भाई फिर लड़ाई हो जाएगी, क्या मतलब है खामोखा, ऐसा करता हूं दो पार्ट्स में डिवाइड कर देता हूं, और वो दो पार्ट्स क्या क्या होंगे कोई बता सकता है आप में से? तो भैया देखो ऐसी बात है, एक होगा इंटीजर पार्ट, पूर्णांक, मतलब परिमेय संख्याओं को बांटा गया है। अब आप ये कभी नहीं कहोगे, है ना। हाँ, अब आपको एक एक चीज पता रहेगा कि परिमेय संख्याओं को आपने दो भागों में बांटा, एक इंटीजर वाला पार्ट और एक फ्रैक्शन वाला पार्ट। अंडरस्टैंड? फ्रैक्शन वाला पार्ट। अब ये वाली चीजें मैं आपको फ्रैक्शन वाले जो चैप्टर है उसमें एक्सप्लेन कर चुका हूं सारा, डेसिमल फ्रैक्शन जो मैंने पढ़ाया था, हाँ हाँ, वो सारे उसमें अशांत शांत सब इसमें बता चुका हूं मैं फ्रैक्शन वाले पार्ट में। नंबर्स में हम यहाँ सर ये सीजीएल के लिए भी है ना, सीजीएल से थोड़ा सा ज्यादा है भाई, है ना। अब आप देख लो कि आपको क्या क्या छोड़ना है, इसमें सारे लेवल कवर हो रहे हैं, ठीक है। बाकी इसमें सब कुछ मैं कवर कर रहा हूं, और हो सकता है कि सीजीएल इसमें से ही दे दे इस बार, तो कृपया करके ध्यान दे रहे हैं यहां पर। तो सर पूर्णांक में क्या होता है? अब पूर्णांक को भी दो भागों में बांटना पड़ा, कौन कौन से पूर्णांक?
आइए, तो इंटीजर्स को भी आपको दो भागों में बांटना पड़ा, एक आपका नेगेटिव इंटीजर, एक पॉजिटिव इंटीजर और एक शून्य। तो बात शून्य पर भी आ गई कई बार, क्वेश्चन हर एक लाइन पे क्वेश्चन बन रहा है ना डियर, हाँ, हर एक लाइन पर क्वेश्चन बना रहा हूं, हर एक लाइन पे क्वेश्चन बनेगा, थियोरेटिकल क्वेश्चन बनता है, आप भी जानते हो पेपर में आते हैं कई सार कई बार कि सर ये शून्य क्या है, सर शून्य क्या है, शून्य एक पॉजिटिव इंटीजर है क्या, शून्य एक नेगेटिव इंटीजर है? आप क्या बोलोगे? शून्य ना तो पॉजिटिव इंटीजर है ना ही नेगेटिव इंटीजर है, ठीक है, जीरो जीरो है भाई, ठीक है। चलिए अगर मैं आगे बात करना चाहूं आपसे, इसका मतलब सर कि जो भी संख्या माइनस में चलेगी और वो पूर्णांक होगी वो मेरे अंतर्गत आएगी, यस, जीरो जीरो है, और जो भी संख्या एक से शुरू होगी दो तीन चार ऐसे चलकर अनंत तक जाएगी वो मेरे अंतर्गत आएगी, मैंने कहा डेफिनेटली। और सर जो एग्जाम्पल मैं यहां ले रखे हैं वो सारी भिन्न मैं रखूंगा, चाहे वो नेगेटिव हो चाहे वो पॉजिटिव हो, वो सारी की सारी भिन्न यहां रखी जाएंगी इस तरह से, वो फ्रैक्शन वाला पार्ट हो गया, ठीक है। हाँ, तो जीरो ना तो नेगेटिव इंटीजर होता है ना ही पॉजिटिव इंटीजर होता है, जीरो जीरो होता है। जीरो की रिप्रेजेंटेशन आपको मैंने बता दी है। अब आते हैं फ्रैक्शन वाला पार्ट हमने कर रखा है, अब हम आते हैं इंटीजर वाले अगले पार्ट पर। अब इंटीजर को कैसे हमने किया हुआ है देखिए, एक एक चीज क्लियर कर लेंगे, है ना। अब इंटीजर क्या कहता है कि इंटीजर ये कहता है कि सर मैं नेगेटिव भी हूं, मैं पॉजिटिव भी हूं, मैं जीरो भी हूं, राइट? बोलिए हाँ या ना, बोलिए। ये पॉजिटिव इंटीजर है, ये जीरो है और ये नेगेटिव इंटीजर है। पॉजिटिव इंटीजर और जीरो को मिलाकर एक संख्या बनाई जाती है, उसको हम बोलते हैं होल नंबर। उसी को क्या बोला जाता है? पूर्ण संख्या। यानी कि वह संख्या जो कि जीरो से शुरू होती है, एक दो तीन अनंत तक जाती है, वो भी पॉजिटिव अनंत तक। और अगर आप जीरो को एक्सक्लूड कर देते हैं तो केवल और केवल है, और ये पॉजिटिव जो इंटीजर वाले पार्ट हैं, तो पॉजिटिव इंटीजर वाले पार्ट को ही हमने क्या बोलते हैं? नेचुरल नंबर।
तो ये नेचुरल नंबर यहां से आता है। आई बात समझ में? अब आपको हर एक चीज का जवाब मैं अभी क्रॉस क्वेश्चन भी पूछूंगा, आप बस इतने ही लिखते जाओ और समझते जाओ। मैं अभी आपसे क्रॉस क्वेश्चन बहुत सारे पूछने वाला हूं, आप बस तैयार रहना उन क्रॉस क्वेश्चंस के लिए। नेचुरल नंबर क्या होगा सर? वन टू थ्री फोर, ऐसे ऐसे आप चलते हो इनफाइनाइट तक। तो ये आपका क्या है? प्राकृतिक संख्या है। एक बच्चा कह रहा है आपने दोनों साइड बाईस बटे सात लिखा है। कहां लिखा है बाईस बटे सात दोनों साइड? गधाई है बिल्कुल ही आदमी यार। वो तो मैंने रियल नंबर के एग्जाम्पल लिखे सारे, उसमें से दो अलग पार्ट्स में बांटा है। टाइम पर आए नहीं आएगा तो ऐसे दिखेगा कि यार ये तो हीरो ही विलन का काम कर रहा दिखता है। मूवी में भी टाइम पर देखनी पड़ती है मूवी भाई। हाँ चलो भाई, नेचुरल नंबर हो गया, आ जाइए। तो क्लियर है भाई साहब, यहां तक कोई इशू तो नहीं है? हाँ यहां तक कोई इशू तो नहीं है किसी को? हाँ होना नहीं चाहिए फिर, क्योंकि अगर हुआ तो फिर दिक्कत आ जाएगी। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? मैं कमेंट देख रहा हूं, बता दो कोई दिक्कत हो तो, क्योंकि अब ऐसी चीजें पढ़ाऊंगा कि दिल खुश ना भी होगा तो भी हो जाएगा। तो बात पता क्या हुई, ऐसी चलती रही बात, यहां तक रुक गए सब। अब बोले क्या करें क्या करें। अब आप किस किस के दिमाग में ये आ रहा है कि सर ये इवन नंबर क्या होते हैं, ये ऑड नंबर क्या होते हैं, ये प्राइम नंबर क्या होते हैं, ये कॉम्पोजिट नंबर क्या होते हैं, ये ट्विन प्राइम नंबर क्या होते हैं, ये को प्राइम नंबर क्या होते हैं, आप बताओ क्या होते हैं बताओ। तो इसलिए मैं कहता हूं कि चीजों को इस तरह से पढ़ो कि मजा आ जाए। बोले यार अब क्या होगा, अब इनमें से कौन सी कैटेगरी उठाई गई जिससे कि ये सारी नंबर बनाई गई, वो कैटेगरी है नेचुरल नंबर। इस नेचुरल नंबर को प्रमोट किया गया आगे और नेचुरल नंबर को ही अलग अलग तरह से बांटा गया। और अब आपको यह पता लगेगा कि जितने भी जो नंबर होती हैं, इवन नंबर, ऑड नंबर, सबका जो बेस है वो कहां से बन के निकली हैं, वो नेचुरल नंबर प्राकृतिक संख्याओं से बनकर निकली हैं। हाँ अभी मैं क्रॉस क्वेश्चन पूछूंगा बहुत सारे। तो सर नेचुरल नंबर में क्या क्या आता है? बोले वो सब आता है जो जितनी भी संख्याएं आपने आज तक पढ़ी हैं वो सारी की सारी नेचुरल नंबर में ही आती हैं। अच्छा जैसे कि बताते हैं, <clears throat> Even number, odd number, सम संख्या, विषम संख्या, सम संख्या, विषम संख्या, प्राइम नंबर, अभाज्य संख्या, कॉम्पोजिट नंबर, भाज्य संख्या, बहुत सारी हैं। अब कॉम्पोजिट नंबर हो गया, को प्राइम हो गया, ट्राई एंगुलर हो गया, परफेक्ट नंबर हो गया, ट्विन प्राइम पेयर कहलाता है ये तो वैसे भी, ट्विन प्राइम नंबर हो गया, ठीक है, अबंडेंट हो गया, ठीक है, डेफिशिएंट नंबर हो गया, तो एक्सेट्रा और भी बहुत सारी हैं, नंबर्स कमी नहीं है, अलग अलग तरह के नंबर निकाले जाते हैं एक्स्ट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। मतलब ये जितनी भी नंबर्स आई हैं, जितनी भी नंबर बनी है ना, वो सारी नेचुरल नंबर से ही बनी है। तो अब आपके दिमाग में ये पूछा जाता है कि जीरो क्या है। Option number A even number है, ऑप्शन नंबर बी जीरो क्या है ये पूछ रहा हूं, पॉजिटिव इंटीजर है, option number C natural number है, option number D even integer है। अब इवन इंटीजर का क्या रोल है, अचानक से ये कहां से आ गया और इसके बारे में हमें अभी तक क्यों नहीं बताया गया, उन सभी के जवाब इसी के जवाब से मिलेंगे आप कि इवन क्या, जीरो क्या है।
<clears throat> बताते रहिए आप, मैं आपके कमेंट देख रहा हूं। <clears throat> कई बच्चे कुछ कह रहे हैं, उनका जवाब भी आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल सही जवाब ये आ रहा है कि सर ये इवन इंटीजर है। जीरो क्या है? इवन नंबर हो सकता है क्या? एक्सप्लेनेशन सुनो। जीरो एक इवन नंबर हो सकता है क्या? जीरो इवन नंबर नहीं हो सकता। जीरो इवन नंबर क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि जो भी इवन नंबर है, ऑड नंबर है, प्राइम नंबर है, ये जितनी भी नंबर्स हैं वो सारी प्राकृतिक संख्याओं से मिलकर बनी हुई हैं। प्राकृतिक संख्याओं में जीरो होता ही नहीं है, तो आएगा ही नहीं। चलिए, पॉजिटिव इंटीजर है ही नहीं, जीरो ना तो पॉजिटिव इंटीजर है ना नेगेटिव इंटीजर है। जीरो इज जीरो, जीरो का कोई साइन नहीं होता है, पहली बात तो ये ध्यान रखना। तीसरी चीज, नेचुरल नंबर है ही नहीं, होल नंबर होता तो देते, ठीक है। इवन इंटीजर है, समपूर्णांक है, जीरो को केवल एक कैटेगरी डाला गया, समपूर्णांक। आइए, अब ये इंटीजर में आप बात कर रहे हो सर, इंटीजर में अचानक से आपने ये तार छेड़ दिए मन के कि पूर्णांक आपने बताया और पूर्णांक को आपने केवल बताया पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो। नहीं, इसके साथ साथ पूर्णांक दो तरह से और डिवाइड किए जाते हैं। एक तो होता है समपूर्णांक और दूसरा होता है विषम पूर्णांक। एक होता है आपका समपूर्णांक और दूसरा होता है आपका विषम पूर्णांक। लिख लो, एक तो लिख लो समपूर्णांक और विषम पूर्णांक। सर इसका क्या मतलब है, डेफिनेशन क्या है? अभी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि यार ऐसे भी कुछ चीजें होती हैं क्या सर, हमने तो कभी पढ़ा नहीं है। मैं आपसे ये प्रश्न पूछ लिया कि बताइए माइनस का दस क्या है, माइनस का दस क्या है। मैंने आपसे पूछ लिया माइनस का आठ क्या है, माइनस का छह क्या है। तो ये जितने भी विषम संख्याएं हैं और उनके आगे नेगेटिव लगा दिया, तो अभी तक जो भी आपने पढ़ा है तो आप इनको केवल क्या बोलोगे, नेगेटिव इंटीजर। और मैं आंसर चाहता हूं आपसे कि पॉजिटिव इवन और ऑड में बताओ आप, तो आप इनको क्या कहोगे, इवन इंटीजर कहोगे। सही है? हाँ, आप इनको क्या कहोगे? आप जो संबंध बता रहे हो ना कि डिवाइडेड बाय टू, वो तो इवन नंबर का बता रहे हो आप, लेकिन अगर इवन इंटीजर की कंसिडरेशन की जाए, अब चाहे नेगेटिव में ही हो, चाहे वो नेगेटिव में ही हो, तो फिर जीरो, जीरो भी इवन इंटीजर है। अब क्यों है सर ऐसा, क्या तरीका है, आप समझ में ही नहीं आ रहा आप क्या कहना चाह रहे हो। आ जाओ भाई, इसलिए तो चीजें बनी हैं कि अगर वो संख्या इवन इंटीजर है जो कि टू एन के फॉर्मेट में होती है। आज आपके दिमाग में इतने सारे चीजें खुल जाएंगी ना कि आप कहोगे यार ये कभी सोचा नहीं था, और सोचा था तो हम आज तक इवन नंबर और इवन इंटीजर को एक ही मानते आ रहे थे। हाँ, आज तक आप इवन इंटीजर और इवन नंबर को एक ही मानते आ रहे हो, जबकि सबसे बड़ी गलतफहमी है। इवन इंटीजर का फॉर्मेट होता है टू एन, और यहां एन क्या होगा, यहां एन आपका इंटीजर होगा। तो सर इवन नंबर का फॉर्मेट नहीं होता क्या फिर? यानी कि सम संख्या भी तो टू एन में रिप्रेजेंट होती है। हाँ होती है ना, लेकिन यहां एन क्या होता है, नेचुरल नंबर होता है। आ रही है बात समझ में? अरे दिमाग चल रहा है क्या? अरे हाँ या ना बोलो यार। मैं बता रहा हूं आज तक लाइफ में आपने ऐसा number system नहीं पढ़ा होगा जो अब आप पढ़ने जा रहे हो। ये रेगुलर क्लास चलेगी और हर एक चीज पढ़ाया जाएगा। पेशेंस देखना चाहता हूं तुम लोगों का कि तुम कितना अच्छा पढ़ सकते हो। तो यहां एन जो है वो नेचुरल नंबर है, इसी वजह से जीरो इवन नंबर नहीं है, क्योंकि नेचुरल नंबर में तो एन बराबर जीरो होता ही नहीं है। अरे यार सच में सर, हाँ ऐसे यहां एन इंटीजर है तो यहां तो सब चलेगा। एन बराबर एक रखोगे तो दो भी आएगा, एन बराबर जीरो रखोगे तो जीरो भी आएगा, एन बराबर माइनस दो रखोगे तो माइनस का चार भी आएगा। तो ये जितनी भी संख्याएं होती हैं, ये जीरो, माइनस का चार, माइनस का आठ, ये सारी की सारी इवन इंटीजर में काउंट होती हैं, इसलिए जीरो को इवन इंटीजर कहा जाता है, not a even number. Clear आई बात समझ में? कारण समझ में आ गया? ये हुई ना बात। अब यहां तो आप रख ही सकते हो, क्योंकि यहां अगर एन इंटीजर है तो पूर्णांक तो आपके एन जीरो भी है, क्योंकि वो तो पूर्णांक के तौर पर लिया जा रहा है ना एन। यस, ऑड इंटीजर, तो कभी भी आपसे पूछे माइनस आठ इज ए इवन इंटीजर, ठीक है। ऑड इंटीजर की बात करो, इसका फॉर्मेट होना चाहिए two n plus one. Odd integer का फॉर्मेट जो होगा वो होगा टू एन प्लस वन। यहां पर भी एन आपका क्या है, एक इंटीजर पार्ट है, तो आप एक रखोगे तो तीन आ रहा है, जीरो रखोगे तो एक आ रहा है, तो वो सारे ऑड, ऑड इंटीजर हो जाएंगे। आप जो भी लिख सकते हो लिख लीजिए, कोई इशू नहीं है। अच्छा अब भाई आ, खींच के लाइक करिए पहले, है ना सभी विद्यार्थी।
ठीक है, तो जितने भी एग्जाम्पल आप ले रहे हो, मैं माइनस का पांच रखता हूं तो कितना आ जाएगा, माइनस का पांच रखने पर माइनस का नाइन, माइनस का दो रखने पर माइनस का तीन, तो ये जो माइनस नौ माइनस तीन ये सारे ऑड हैं। ठीक है, एक तीन पांच ये सारे ऑड इंटीजर्स हैं। किसी को यहां तक कोई प्रॉब्लम भी नहीं होनी चाहिए और ना ही होने देंगे अपन। ठीक है ना, मस्त होके चीजों को सीखिए क्योंकि आप बहुत कुछ अच्छा सीख रहे हैं। आइए, यहां तक किसी को कोई समस्या तो नहीं है? चलिए आइए सर, अगला फॉर्मेट, अगला कॉन्सेप्ट। अगला कॉन्सेप्ट ये कहता है, अब जो चीज बता रहा हूं वो बहुत काम की है। जैसे कि अगला फॉर्मेट ये कहता है कि अगर किसी भी विष, अब मैं और को विषम मानता हूं, आप लिख लेना है ना हिंदी वाले, बार बार मैं विषम नहीं लिखूंगा है ना, मैं भी हिंदी का हूं लेकिन मैं बार बार विषम नहीं लिखूंगा, थोड़ा सा और लगता है। तो मैं और दो और संख्याओं को अगर जोड़ता हूं तो क्या आएगा, बताते जाना, और दो और संख्याओं को घटाता हूं तो क्या आएगा। दो इवन संख्याओं को मैं जोड़ता हूं तो क्या आएगा, घटाता हूं तो क्या आएगा। सोच समझकर जवाब देना। सर ये जरूरी है क्या? अरे भाई यही तो चीज है। और और इवन को जोड़ना और घटाने पर क्या आएगा, ठीक है। और की पावर अगर इवन करता हूं तो क्या आएगा, इवन की पावर अगर और करता हूं तो क्या आएगा। आंसर इवन ऑड में देना है ना, आपको जो भी उत्तर देना है वो इवन ऑड में देना है, ठीक है। ऑड इंटू इवन करता हूं तो क्या आएगा, तो इवन इंटू ऑड तो बात बराबर। चलो एक एक करके जवाब देते जाओ। सभी इंटीजर्स, और एक बच्चा क्या बोल रहा है सर सभी इवन इंटीजर और इंटीजर होंगे, सभी इवन इंटीजर और इंटीजर होंगे। गलत लिख रहे हो, सही लिखो पहले, क्या लिख रहे हो पता नहीं, कैसी बेतुकी बातें कर रहे हो। हाँ आइए चलिए, और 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 को जोड़ोगे तो सर एग्जांपल लेता हूं मन मन में, तीन और पांच जोड़ूंगा आठ आ रहा है, एक और तीन जोड़ूंगा चार आ रहा है, सात और पांच जोड़ूंगा बारह आ रहा है। सर और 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 इंटीजर को जोड़ने पर तो ऑलवेज इवन आ रहा है, और घटाने पर भी पांच में से तीन घटाऊंगा तो दो आ रहा है, सात में से पांच घटाऊंगा तो भी दो आ रहा है, नौ में से पांच घटाऊंगा तो भी चार आ रहा है, तो हमेशा इवन होगा। और इवन और इवन को जोड़ेंगे तो दो और चार छह, पांच सॉरी चार और आठ बारह, आठ और छह चौदह, तो इवन और इवन ऑलवेज इवन। अच्छा, ऑड इवन की बात करता हूं, ऑड इवन की बात करो, एक और तीन चार आ रहा है, अरे एक और तीन क्यों, एक और चार पांच आ रहा है, पांच और छह ग्यारह आ रहा है, तो ये अपना ऑड हो जाएगा। ठीक है, ऑड प्लस इवन क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा। अच्छा, ऑड की पावर इवन करो, जैसे कि ऑड की पावर इवन मतलब एग्जाम्पल मन में ले रहा हूं, तीन की पावर अगर दो करता हूं तो नौ आ रहा है, है ना, पांच की पावर अगर तीन कर, पांच की पावर अगर दो करता हूं तो पच्चीस आ रहा है, तो यानी कि कहने का मतलब ऑड ही आ रहा है। तो ऑड की पावर चाहे कितनी भी इवन कर लो ऑड ही रहेगा, और इवन की पावर ऑड करोगे तो इवन हो जाएगा। जैसे दो की पावर तीन कर लो, दो की पावर पांच कर, दो की पावर चार कर लो, तो वो इवन ही रहने वाला है। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ रही है बात? ऑड इंटू इवन करोगे तो कितना होगा, तीन इंटू पांच, सॉरी तीन इंटू चार, ये तो हमेशा इवन बनेगा। क्यों? क्योंकि इवन की वजह से। आ जाओ, कितने लोगों को ये लगता है ये क्या काम की चीज होगी गुरुजी, ये भी कोई काम की चीज है क्या? है। चलो थोड़ा सा पास्ट में चलते हैं थोड़ा सा, ठीक है। काम की चीज क्यों है मैं बताता हूं आपको, है ना। अब आपके दिमाग में क्या है, क्लैरिटी आएगी यार कि यार सच में ऐसा क्यों होता है। ऑड इंटू इवन इवन हो रहा है, देख लो आप चाहे तो कोई भी ले लो, आपने ले लिया पांच, आपने ले लिया चार, बीस, ठीक है। तो सर कहने का मतलब क्या कहना चाहते हो आप? मैं ये कहना चाहता हूं डियर, अभी अभी तो मैं चलो बता नहीं रहा हूं, लेकिन आपको एक अंदाज दे रहा हूं कि ये कहां काम आएगा, आपकी यादों में इसको डाल रहा हूं मैं कि ये कहां काम आने वाला है आपके, ठीक है। आपको याद है कि आप नंबर ऑफ फैक्टर निकालते हो, और जब मैं चिल्ला चिल्ला कर आपको समझाता हूं कि यार नंबर ऑफ फैक्टर तो बहुत आसान है निकालना, आपको प्रॉब्लम होती है सम गुणनखंड निकालने में, इवन फैक्टर निकालने में, और मैं कहता हूं इवन फैक्टर के लिए और ऑड फैक्टर के लिए मैं आपसे ये कहता हूं कि यार ऑड फैक्टर निकालो, इवन फैक्टर निकालो। एक बार याद आ रहा है, कुछ सोच पा रहे हो? कभी कोई क्लास ली हो मेरी आपने, आपको बड़ी तकलीफ आती थी, हैं, और मैं ये कहता था आपसे कि यार ऑड फैक्टर के लिए आप इवन वाले को छोड़ दो। क्यों कहता था पता है? क्योंकि कोई भी ऐसी संख्या बन ही नहीं सकती जिसमें इवन से गुणा हो जाए और कोई ऑड नंबर बन जाए, क्योंकि इवन से गुणा होते ही वो इवन ही बनेगा और कभी नहीं बन सकता।
ये सही है। और ऑड का ऑड से गुणा होगा, ऑड का ऑड से गुणा होगा तो आपका मतलब तो क्या बनने वाला है, जैसे तीन इंटू पांच तो ऑड ही बनेगा। तो हम क्या करते थे कि इवन वाले को हटा देते थे, और हटाना वाजिब भी था हमारा, क्योंकि हमें केवल और केवल ऑड फैक्टर चाहिए होते थे, तो इवन वाले को हम खा जाते थे, लेकिन उसमें हम एक फैक्टर को छोड़ देते थे। कौन से वाले में? इवन वाले की रो में, इवन वाले के कॉलम में हम एक को छोड़ देते थे, वो क्या होता था, टू की पावर जीरो हो गया मान लो। तो ये दिखने में टू की पावर जीरो है, लेकिन है तो ये ऑड नंबर ही। तो जो भी फैक्टर बनते थे ना वो इसी एक की वजह से बनते थे। ये ऑड ऑड से गुणा होता था ना, ऑड ऑड से गुणा होता था तभी बनाता था, क्योंकि इवन से अगर किसी ऑड को गुणा कर दिया तो हमेशा इवन बनता है। तो अगर हम इवन फैक्टर निकालते थे तो, तो इवन फैक्टर निकालते थे ना अपन, तो हम इसी को ही हटाते थे सबसे पहले। क्यों? क्योंकि जितने भी इवन सामने वाले ऑड से रिएक्शन करेंगे, जितने भी इवन सामने वाले ऑड से रिएक्शन करेंगे वो इवन ही बनाते थे अपने। तो इसलिए हम केवल यहां से एक टू की पावर जीरो को हटा के जो भी कॉम्बिनेशन होते थे वो लिखते थे। तो ये वहां का लॉजिक है, यहां से क्लियर होता है, ठीक है। चलिए, एक बच्चा क्या बोल रहा है, सर बाईस बटे सात नॉन टर्मिनेटिंग और रिकरिंग होगा ना? हाँ हाँ, तभी तो यहां लिखा गया है नॉन रिकरिंग। यहां इरेशनल में नॉन रिकरिंग, वो रिकरिंग है, रिकरिंग मतलब रिपीट हो रहा है, ये नॉन रिकरिंग आते हैं इसमें जो रिपीट ही नहीं हो रहे हैं इरेशनल में, ठीक है। ओके, तो मजा आ रहा है भाई यहां तक, किसी को कोई इशू तो नहीं है? हाँ, अब यही होता है यार, मतलब असली number system नंबर से पढ़ा जाता है, जो मैं अभी आपको सिखा रहा हूं, टॉप लेवल की चीजें अभी आप सीखिए और एंजॉय करिए इस चीज का, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, नंबर्स के बारे में जानते हैं, अपने पास अभी है टाइम है। एक्चुअल में क्या हुआ था, नंबर्स को भी अलग अलग तरीके से बताया गया है, है ना। अपने ये अभी सारा नंबर्स आपको पता लग गए हैं। एक दो क्रॉस क्वेश्चन कर लेता हूं, एक दो क्रॉस क्वेश्चन करता हूं, आप बस जवाब देना ऐसे ही थोड़ा सा। आ, क्या इरेशनल नंबर इमेजिनरी नंबर है? हाँ या ना में जवाब देना। क्या इरेशनल नंबर इमेजिनरी नंबर है?
नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्या इवन नंबर इवन इंटीजर होते हैं? यस होते हैं। जीरो इवन इंटीजर है? यस। फ्रैक्शन इरेशनल का पार्ट है, यानी कि फ्रैक्शन, फ्रैक्शनल जो नंबर्स होते हैं क्या वो इरेशनल नंबर होते हैं? नो, वो रैशनल का पार्ट है। ठीक है, चलिए आइए आगे चलते हैं। अगला कॉन्सेप्ट आप लिखेंगे, जो भी मैंने नंबर्स आपको बताइए। कुछ जब संकेत आपने पढ़े होंगे तो ये आप मुझे बता सकते हैं कि वन टू थ्री फोर ये जो हम नंबर्स लिखते हैं, ये जो हम सिंबल लिखते हैं, ये नंबर्स का कौन सा सिंबल है? मतलब इन सिंबलों को कहते क्या हैं हम? जैसे कि इसको क्या कहते हैं? इनको तो पता होगा, इन सिंबलों को हम क्या बोलते हैं? रोमन नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रोमन नंबर, रोमन संख्या, रोमन संकेत। तो अपने वन टू थ्री फोर फाइव को हम क्या बोलते हैं? अरेबिक नंबर है ये, गधा ही बिल्कुल आदमी है, अरेबिक, अरबी पद्धति है ये, अरबी संकेत है। यानी कि जो भी हम यूज करते हैं, ये सब्जी वाला अरबी नहीं है, ये अरबी संकेत है। ठीक है, हाँ, मतलब हिंदी अर, अ, एक, एक हिं, हिंदी अरबी संख्या पद्धति होती है, वो हम यूज करते हैं। क्या बोलते हैं इसको? अरेबिक बोलते हैं। ठीक है, हिंदी अरेबिक संख्या पद्धति number system होता है। वन टू थ्री फोर फाइव जो भी हम ये नंबर यूज करते हैं ना, जो हम लिखते हैं, वो Arabic symbol, Arabic number system से निकाले गए हैं। ये नहीं पता काफी सारे लोगों को। ठीक है, रोमन नंबर। और जो हमारे हिंदी, हिंदी number system में आते हैं, वो हिंदी संकेत क्या है? ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पांच, ये छह, ये सात, सात ऐसे बनता है क्या? हम्म, सात ऐसे बनता है शायद, आठ, नौ, तो ये अपने क्या है, हिंदी है। सात हो गया, आठ हो गया, नौ, दस, ठीक है। तो ये हिंदी में लिखे जाते हैं इस तरह से, ठीक है ना, ये हिंदी संकेत होते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे रोमन नंबर। अरबी में तो हमें लिखना आता है, रोमन नंबर रिप्रेजेंटेशन हम पढ़ने वाले हैं। आइए, रोमन number system, रोमन संख्या पद्धति। रोमन संख्या पद्धति में क्या होता है? हाँ, एक बच्चा कह रहा है रोमन आता है कुछ नया कराओ। गज्जू, ये तुम्हारी फैमिली की क्लास नहीं चल रही है भाई, ये सभी को देखते हुए चल रही है। तो मुझे पता है हीरा ठाकुर के खानदान के हो, लेकिन हमें उससे कोई लेना देना नहीं है भाई, हम यहाँ सबके लिए पढ़ा रहे हैं ना भाई। गज्जू तनख्वाह नहीं दे रहा मेरे को। आइए, रोमन संख्या पद्धति। तो रोमन number system में क्या बोला जाता है कि जब कभी भी हम किसी सिंबल को लिखते हैं तो एक को बोलते हैं हम इस तरह से, दो हमारा जो होता है वो इस तरह से लिखा जाता है, तीन जो लिखा जाता है इस तरह से लिखा जाता है। अब यहां से चीजें समझ में भी आएंगी आपको, अच्छा भी लगेगा। अब एक पांच को आप लिखना जानते हो, पांच एक क्या है, एक बीच का सिंबल है जिसका एक नोटेशन फिक्स होता है वी, ठीक है। और चार को हम क्या कहेंगे, पांच से एक कम। छह को हम क्या कह देंगे, पांच से एक ज्यादा। सात को कहेंगे, आठ को कहेंगे, नौ को क्या कहेंगे, दस हमें पता है, इसलिए दस हमें पता है, ओहो दस हमें पता है, इसको हम बोलते हैं एक्स। तो नौ को क्या कहते हैं, एक कम। अभी मैं आपको पूरी गणित समझाने वाला हूं कि ये रोमन नंबर चलता कैसे है, इसके कुछ नियम होते हैं, कायदे कानून होते हैं, वो किस तरह से चलेंगे।
ठीक है, चलिए, तो नियम कायदे कानून के हिसाब से किस तरह की चीजें चलने वाली हैं, आइएगा। आपने ये चीज देखी कि अगर एक चालू हो रहा है तो दो बार आ रहा है, तीन बार आ रहा है, उसके बाद चौथी बार आ रहा है क्या? आप खुद देखो कि अगर कोई नंबर आप शुरू कर रहे हो एक दो तीन, तो चार ये क्यों नहीं बन गया? भाई हमारे दिमाग में तो आता ही है ना। पांच ये क्यों नहीं बन गया सर? इसी तरह से चलाते रहते, पूरी गणित हो जाती। तो आप ये सोच रहे होंगे कि यार कितनी लाइन बना बना के ऐसे थोड़ी नंबर बनता है यार, फिर तो बहुत ज्यादा हालत खराब हो जाती रोमन नंबर्स की। तो इसीलिए क्या किया गया, एक नियम बना दिया गया कि कोई भी नंबर तीन बार से ज्यादा रिपीट नहीं होगा। जैसे कि एक दो तीन के बाद चौथा जो होगा वो पांचवी से रिलेट करेगा। अंडरस्टैंड? एक दो तीन के बाद में चौथा जो होगा वो पांचवे से रिलेट करेगा, फिर पांचवे का अनुसरण करते हुए छठवें सातवें आठवें बनेंगे, लेकिन जो नौवां होगा वो दसवें का अनुसरण करेगा। समझ में आ रही है बात? समझ में आ रही है? देख रहे हो कि आठ तक तो देखो पांच के आगे एक आ गया, फिर दो बन गया, फिर तीन बन गया। अब उसके बाद नहीं रिपीट कर सकते आप चौथा, कि आप ये नहीं चाहते कि नौ को आप ये नहीं लिख सकते हो, ये गलत हो जाएगा। आपने क्या किया, फिर दसवां देखा और दस से एक कम, फिर जब आप ग्यारहवां लिखते हो तो आप यहां तक सही चलोगे ग्यारह, फिर आप बारह लिखते हो तो ये भी ठीक है, फिर आप तेरह लिखते हो तो ये भी ठीक है, लेकिन चौदह लिखोगे तो क्या लिखोगे, जो आपका पंद्रह है ना, एक्स वी दस और पांच पंद्रह, उसका एक कम, एक्स ये फोर वाला। आई बात समझ में आप लोगों को? यानी कि वो अगले वाले को फॉलो करता है, और अगर आप उसको उससे एक कम लिखना चाहते हो तो जैसे हमने लिखा नौ, तो नौ में नौ को क्या लिखोगे, दस माइनस एक, तो जो माइनस एक वाला रिप्रेजेंटेशन है वो आगे आ जाता है, किसके, अगले संख्या के, दस के आगे आगे। अंडरस्टैंड? जैसे कि उन्नीस लिखवाना चाहता हूं आपसे मैं, उन्नीस लिख के बताओ चलो। तो उन्नीस लिखने के लिए क्या करोगे आप सर? देखो इसको तो मैं दस कहता हूं, और इस नौ को मैं क्या लिखूंगा, दस माइनस का एक, तो इस दस को तो एक्स लिख देते हो और इसका ऐसे माइनस वाले को आगे ले लिया। अब चाहे एक हो चाहे पांच हो चाहे पचास हो, तो जो भी नंबर होगा वो आगे आ जाएगा। तो एक का तो आई होता है तो वो लिखा और दस का एक्स, ऐसे। क्लियर है? चलिए सर, अंडरस्टैंड। अब कुछ भी कठिन नहीं है। अब एक फॉर्म लिख लो, L C D M. L C D M क्या बोलता है? एल को हम कहते हैं भाई पांच तो पता ही है, दस पता ही है, तो ये हो जाएगा पचास, ये हो जाएगा सौ, ये हो जाएगा पांच सौ और ये हो जाएगा एक हजार। एल सी डी एम, आप अपने इसको इस तरह से दिमाग में रख सकते हो। हाँ, L C D M, L C D हमने देखा है और मोबाइल, एल सी डी और मोबाइल, एल सी डी एम पचास, सौ, पांच सौ, हजार। पांच पता है, पांच का क्या होता है, वी होता है, दस का क्या होता है, एक्स होता है, बस पांच दस एल सी डी एम। कोई दिक्कत? अब आप किसी भी नंबर का बना सकते हो, ठीक है, किसी भी नंबर का। तो मैं अब एग्जांपल देता हूं एक दो, आप ट्राई करना, नहीं आएगा कोई बात नहीं, एग्जांपल मैं आपको देता हूं। देखिए तरीका बताऊंगा पहले, आप लोग शांति से समझना। मैंने लिखा एक सौ उनचास को रोमन नंबर में लिखिए, तो ऐसा बोला जाता है कि अरेबिक नंबर को रोमन नंबर में लिखिए। तो देखना कैसे, देखो समझ लो पहले ही आप। सबसे पहले ये देखो कि नौ किस तरह से आया है यहां पर, नौ की प्लेस वैल्यू क्या है, नौ इकाई का अंक है। चार क्या है, दहाई का अंक है, यानी कि चालीस, और एक क्या है, सौ। ये तो समझते हो ना आप, किसी भी संख्या के अंकों का स्थानीय मान तो पता है, हालांकि मैं पढ़ाऊंगा लेकिन अक्सर देखा जाए तो पता ही होगा, ठीक है। तो नौ को नौ लिखा, अब नौ का तो आप जानते हो कि सर दस माइनस एक यानी कि इस तरह से हो जाएगा। चालीस को क्या लिखोगे, चालीस नहीं लिख सकते हो आप, तो चालीस को लिखोगे पचास माइनस दस, ये ठीक है। सौ को क्या लिखोगे, अपना एल सी डी सी, और इसको क्या लिख सकते हो, सी, इस दस का क्या होता है, एक्स होता है, मैंने कहा ना माइनस वाला पहले आ जाता है, और पचास का क्या होता है, एल होता है, और तो ये आपका पूरा रोमन हो गया C X L I X, C L X, C X L I X. जिन्होंने सी I L दिया पता नहीं किस तरह दे रहे हो, यहां देख लो पहले समझ लो, गलतियां करोगे तो ही सीखोगे, इतना मुझे पता है, गलतियां करके ही सीखते हो आप। हम्म, बताओ भाई। चलिए अब अगला क्वेश्चन आप खुद बनाएंगे, एग्जाम्पल देता हूं फिर होमवर्क दूंगा। एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं चार सौ अट्ठावन, अभी बताइए, अभी बताइए कैसे लिखोगे इसको।
नहीं लिख सकते ना, जो मैंने तरीका बताया वैसे ही लिखना है आपको, है ना। हाँ, ऐसे डायरेक्टली नहीं लिखना, हाँ वो पचास माइनस एक भी नहीं लिखना डायरेक्ट, है ना, गड़बड़ हो जाएगी। मैंने बोला ना कि हर अंक को आपको रिप्रेजेंटेशन देना है। जैसे कि आठ को आप आठ लिख रहे हो, पांच को लिखोगे पचास और चार को लिखोगे चार सौ, क्योंकि हर किसी का स्थानीय मान अलग अलग है। तो अब आप आठ को लिखो अपने हिसाब से, तो पांच और तीन आठ, क्योंकि तीन तक तो लिख ही सकते हो। पचास का तो हम जानते हैं एल सी डी, यानी कि ये एल हो गया, और चार सौ को क्या लिखोगे, पांच सौ माइनस सौ, क्योंकि सौ का तो आप जानते हो सी डी, सी पहले आएगा और डी बाद में आएगा, तो सी डी एल ये आपका राइट आंसर आ रहा होगा, C D L V triple one. O M पर मत पहुंचो यार, एल सी डी होता है, ऐसे दिमाग में रखो, L C D M, M हजार हो गया आपका, जो डी है वो पांच सौ, सी जो है वो सौ और एल है जो पचास। तो सभी का क्लियर हो गया भाई, समझ में आ रहा है आप लोगों को, अच्छा लग रहा है? जल्दी से मुझे बता दो, नहीं भी आया कोई बात नहीं है, एक दो बार ट्राई करोगे ना यही सब होगा। और आपको रेगुलर क्लास लेनी पड़ेगी अगर ये अच्छे से पढ़ना है चैप्टर तो, आपको पता ही है यार। C D L V triple one. अब होमवर्क ले लो आप दो तीन क्वेश्चंस का, तो नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर दे देना। Seven ninety seven, eight thirty seven, one one three, one seventy nine, eight five six five nine, इन पांच क्वेश्चनों का आपको रोमन नंबर में बदलना है, ठीक है। इन पांच क्वेश्चनों को आपको रोमन नंबर में बदलना है। आप अपनी कोशिश करना, मेरा काम समझाना है, मैं समझा दूंगा, चिंता मत करो। लेकिन ये बताइए क्लास कैसी लगी, जल्दी से मुझे बताइए। अगर वाकई में दिल छूने वाली लगी है तो लाइक आपको दिल से करना है। मैंने जो भी आपको पढ़ाया है वो हर एक चीज नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। आज आप रिवाइज करेंगे जाकर, फिर कल हम और आगे की चीजें पढ़ेंगे, बहुत कुछ अच्छा सीखेंगे। प्राइम नंबर, नंबर्स के बारे में, स्थानीय मान, जातीय मान और क्या कहते हैं कॉम्पोजिट नंबर, को प्राइम नंबर, ये सब पढ़ने वाले हैं अपन। बहुत अच्छा लगेगा यार, मतलब रियल number system मैं आपको पढ़ाऊंगा, कोई नहीं पढ़ाएगा ये मैं गारंटी से बोल रहा हूं, अगर ऐसा आप दिख जाए तो। अभी तो बहुत कुछ सीखना बाकी है, बाइनरी नंबर भी पढ़ाना है, है ना, सब कुछ यही होगा वो, क्योंकि इसी का ही पार्ट है वो। तो भैया साढ़े बारह बजे आप सभी को रेगुलर बेसिस पे क्लास लेनी है। डेली कैच द math होता है। आप लोग अगर एक कैच द math नहीं ले सकते ना, तो आप ये कभी मत कहना अपनी लाइफ में कि यार मुझे प्रैक्टिस का मौका नहीं मिला या किसी ने हमें प्रैक्टिस नहीं कराई।
मैं आपसे खुद विश्वास दिलाता हूं कि तीन बजे रेगुलर क्लास Unacademy पर जो चलता है कैच द math, वो आप रेगुलर लें। लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। आप रेगुलर प्रैक्टिस जरूर करें, जरूर करें, जरूर करें, मेरा यह मानना है, ठीक है। लिंक कमेंट सेक्शन में मिलेगा, एनरोल कर लें, कैच द math जरूर लें आप लोग, आपको बड़ा मजा आएगा। डेली सुबह नौ बजे टॉपिक वाइज भी मैं Unacademy पर क्लास ले रहा हूं, वो Unacademy पर होता है, कैच द math भी Unacademy पर होता है और टॉपिक वाइज session भी Unacademy पर होता है डेली। तो नौ बजे, ग्यारह बजे, साढ़े बारह, दो बजे और तीन बजे, ये रेगुलर टाइम टेबल है मेरा। अब साढ़े बारह बजे प्रीवियस ईयर पेपर होगा, दो बजे मेरा फाउंडेशन होगा। मेरे फाउंडेशन में भी आप जुड़िए, जहां पर मैं कंप्लीट सिलेबस कवर करवा रहा हूं। इसी तरह से SSC एग्जाम में आपको जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना है, चौबीस मंथ का सब्सक्रिप्शन लेकर साहिल टेन एज ए कोड लगा देना है। अब जैसे ही साहिल टेन लगाओगे, अप्लाई कर जाओगे, डिस्काउंट मिल जाएगा, जो ऑफर चल रहा है वो भी मिल जाएगा। तो भैया आज जुड़ना ना भूले, साहिल टेन लगाकर Unacademy पर। पांच तारीख से आपकी सभी फैकल्टीज के कोर्स आ रहे हैं, पांच जनवरी से साहिल टेन लगाकर आपको Unacademy पर सब्सक्रिप्शन मिलना है, ठीक है। Ask a Doubt, रेज हैंड, सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे, किसी भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट के लिए आप क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much, thank you for watching. अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा जी, बिल्कुल। ओके, मिलते हैं। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, है ना, math by sahil sir पर, और पीडीएफ वीडीएफ सब लिंक विंक सब वहीं मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन में भी। तो मिलता हूं साढ़े बारह। Okay, take care, bye bye. Time table बता दिया था ना पूरा। सात सौ को लिखो पांच सौ प्लस दो सौ, फाइव हंड्रेड हंड्रेड हंड्रेड, ऐसे आठ सौ तक लिख सकते हो।